इसलाम लेकुम स्टूरेंट्स मेरा नाम प्रोफिसर मुहम्मद जुहेब उमीद आप सब लोग खरियत से होंगे जैसा कि आप सब को पता है कि लास्ट लेक्चर में हमने इन्पुट डिवाइसेज का जिकर किया था और टाइपस ओफ डेटा को डिसकस किया था आज हम टापिक डिसकस करने जा रहे हैं वो है आउटपुट डिवाइसेज इन्पुट डिवाइसेज को पढ़ने के बाद जो टापिक हम डिसकस करने जा रहे हैं वो है आउटपुट डिवाइसेज इसके बाद इन्शाला हम स्टोरेज डिवाइसेज को और सीप्यू को जो ह तो आज हम जो है output devices को discuss करेंगे तो output devices क्या होती है output devices को समझने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि computer जो है हमें output return करता है output वापिस करता है पहले दो lectures में काफी detailed discussion हुई थी इसके उपर और बताया था कि data देने के लिए input devices use होती है और data लेने के लिए जो result आता है जो information आती है उसको लेने के लिए मार पास output devices use होती है तो those devices which are used to give output result या information are called output devices ऐसी तमाम devices जो के हमें output return करने के लिए result देने के लिए या information वापिस करने के लिए इस्तमाल होती है उन्हें हम output devices का नाम देते है याद रखिएगा पहले भी बताया था कि output हमेशा process होने के बाद हमें मिलती है तो यह जो output devices हैं यह process हुए हुए data को हमें return करेंगी ऐसा data जो के processed form में होगा जो के information की form में होगा जो के meaningful होगा वो data हमें मिलेगा ठीक है तो यहां पर कुछ output devices का नाम लिख्यों मैंने जैसा के पहली output device हम हर पास monitor, printer and speaker यह तीन तरहां की output devices use होती है एक monitor है, printer है और speaker है इसके इलावा कोई output device नहीं है monitor, printer and speaker यह तीन output devices है और इन ही के through ही हमें data जो है वो return मिलता है तो याद रखेगा students, यह जो monitor है, यह screen output देता है screen की form में, screen, उसको हम soft copy output का नाम भी देते है जो printer है, वो हमें paper की form में output देता है कोई paper, कोई cardboard, उस form में जो output मिलती है, उसे हम hard copy output का नाम देते है और जो speaker है, वो हमें sound output पो वाइड करता है sound की form में, जो output हमें मिलती है, वो हमें speaker की through मिलती है तो monitor, screen output, printer, paper output and speaker, sound output तो यह जो screen output है, यह soft copy output होती है यह tangible नहीं होती, हम इसको touch and feel नहीं कर सकते जो paper output होती है, जो के printer पो वाइड करता है, वो hard copy output होती है वो tangible होती है, हम उसे touch and feel कर सकते है जबकि जो sound output है, वो भी soft copy output है, ठीक है तो soft copy, hard copy जो monitor output देता है, वो भी soft copy है जो speaker output देता है, वो भी soft copy है जो printer output देगा, paper की form में, वो hard copy होती है ठीक है, तो ये जो मारे पास monitor होता है इसकी फर्दर आगे से दो categories है, फर्दर आगे से दो types है और उन types की भी आगे से types है वो अलग से topic होगा हमारा सिर्फ monitor के ओपर हम सिर्फ monitor को discuss करेंगे जिसमें monitor की resolution आएगी, monitor का size आएगा monitor के colors होंगे और monitor की working को discuss किया जाएगा अब भी सिर्फ मैं आपको बता रहूं कि ये जो monitor है इसकी दो types है पहली इसके type है CRT monitor इसको cathode ray tube का नाम दिया जाता है cathode ray tube पुराने जुमाने में जो monitors होते थे वो televisions की तरह के होते थे काफी जो है, ठीक होते थे जिनका वजन भी काफी होता था और वो space भी काफी consume करते थे जबके आज कल जो monitor use हो रहे हैं, वो LCD monitors use हो रहे हैं LCD monitor जो हैं, वो CRT monitor के मकाबले में result भी अच्छा provide करते हैं और space भी कम consume करते हैं electricity भी कम consume करते हैं और ये जो printer है, इस printer की भी दो types हैं, एक impact printer है और एक non impact printer है जो impact printer है उसकी भी फर्दर आगे से कुछ categories है और जो non impact है उसकी भी फर्दर आगे से कुछ categories है इंशाला इस पर भी एक detailed lecture रखेंगे जो सिर्फ printer को ही discuss करेंगे और इसकी दोनों types को discuss किया जाएगा और अभी मैं आपको थोड़ा अब साँ दा देता हूँ कि ये जो impact printers होते हैं ये ऐसे printer हैं जो के paper के उपर striking mechanism को use करते होगी प्रिंट करवाते हैं यानि के paper के उपर strike करके, paper के उपर hit करके जो printing होती है वो impact printers करवाते हैं और जो non impact printers हैं, वो without आउट यूजिंग स्ट्राइकिंग मेकानिजम पेपर के उपर प्रिंटिंग करवाते हैं तो आज का जो टॉपिक हम लोग ने डिसकस किया है थोड़ा सा ओवर्वीव पढ़ा है वो आउट्पुट डिवाइसेज पर है आउट्पुट डिवाइसेज वो डिवाइसेज होती है जो प्रिंटर है वो पेपर आउट्पुट डेता है और जो स्पीकर है वो साउंट फॉर्म में आउट्पुट डेता है और याद रखिएगा स्क्रीन फॉर्म में जो आउट्पुट आती है और साउंट फॉर्म में जो आउट्पुट आती है वो सौफ्ट कॉपी होती ह जबकि जो paper form में output आती है, वो hard copy होती है, वो tangible होती है, उसको touch and feel कर सकते हैं, इसके बाद हम लोग उने types को discuss किया, monitor उसकी दो types हैं कौन-कौन सी, CRT monitor, cathode ray tube और LCD monitor, liquid crystal display, और second जो हमने types discuss कि वो monitor की थी, monitor की दो types हैं कौन-कौन सी, एक impact printer और दूसरे non-impact printer, impact printer वो होते हैं, जो के paper के उपर printing करते हैं, striking mechanism वो use करते हुए, और non-impact printer वो होते हैं, जो के without using striking mechanism आपके paper के उपर printing करते हैं, जबकि जो speaker है, उसकी कोई types नहीं हैं, हाँ, उसके different models हैं, different उसमें qualities हैं, जो के आपको बहतर से बहतर sounds है, वो provide करते हैं, तो speaker sound form में output देता है, तो तो आज का जो lecture था, वो यहां तक ही था, overview हम लोगों ने discuss करना था, वो मैंने आप उनको बता दिया है, इन्शाला आगे आने वाले lectures में हम storage devices को तुरा सा discuss करेंगे, फिर CPU की working discuss करेंगे, फिर ये जो input devices हम लोगों ने पर ही, output devices पर ही, जो storage devices परेंगे, CPU परेंगे, इनके detailed discussion हो होगा, उसको detailed discuss करेंगे, तो इन्शाला आगे जो lectures होंगे, मैं साथ-साथ upload करता जाओंगा, आप इसको ज़रूर देखिएगा, ये lectures देखिएगा, जिसने पिछले lectures नहीं देखें, मैंने description में link mention कियो है, kindly उस lectures को भी देखें, ता कि आपको computer basics की understanding जो है, वो अच्छे से हो जजजी, बहुत शुक्रिया,